Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बता रही हूं Diabetes यानी मधुमेह के लिए कुछ घरेलू उपाय और नुस्खे। पहला उपाय है फिग लीव्स यानी अंजीर के पत्ते। दोस्तों, अंजीर के पत्तों में एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं और डायबिटिक लोगों के लिए ये किसी वरदान से कम नहीं है। आप अंजीर के पत्तों को धोकर चबाकर ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इन्हें पानी में पाँच मिनट तक उबाल लीजिए और फिर जब पानी गुनगुना रह जाए तो इसे छानकर आप पी लीजिए। दूसरा उपाय है लहसुन। दोस्तों, लहसुन में एलिसिन नामक तत्व होता है जो ब्लड ग्लूकोज लेवल्स को कम करने के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित करता है। रोज सुबह लहसुन की दो तीन कलियां गर्म पानी के साथ चबाकर खाने से Diabetes की बीमारी से लड़ने में बहुत हेल्प मिलती है। नेक्स्ट रेमेडी is जामुन। जामुन का फल, उसकी पत्तियां, उसके बीज, सभी चीज़ें ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल में रखने के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। अगला उपाय है आंवला। दोस्तों, आंवला सही मात्रा में इंसुलिन बनाने में पेनक्रियाज की हेल्प करता है, जिससे ब्लड ग्लूकोज लेवल ठीक रहता है। आप आंवले के चूर्ण को शहद के साथ भी ले सकते हैं या फिर खाली पेट आंवले का जूस भी पी सकते हैं। रोज़ एलोवेरा जूस में हल्दी मिलाकर पीने से भी इस बीमारी में काफ़ी फ़ायदा होता है। दोस्तों, प्रकृति ने हमें Diabetes से लड़ने के लिए दो चीज़ें मुफ्त में दी हैं। एक है धूप और दूसरा है पानी। सुबह की सूरज की किरणें हमारे शरीर को ऊर्जा देती हैं। धूप से हमें विटामिन डी मिलता है जो कि ब्लड ग्लूकोज लेवल को नियंत्रित करने में बहुत ही उपयोगी है और पानी हमारे सिस्टम को क्लेंस करता है। तो दिन में कम से कम दो से तीन लीटर पानी ज़रूर पीजिए और अर्ली मॉर्निंग सैर करने जाइए और सूरज की किरणों से अपने आप को स्वस्थ बनाइए। एक चम्मच मेथी दाना रात को एक कप पानी में भिगो कर रख दीजिए। सुबह उस पानी को पी जाइए और मेथी दाना चबाकर खा लीजिए। रोज़ अगर इस उपाय को करेंगे तो बहुत लाभ मिलेगा। दो चम्मच दालचीनी पाउडर को एक गिलास पानी में पाँच मिनट तक उबालिए, फिर जब पानी गुनगुना रह जाए तो इसे छानकर पी लीजिए। ये उपाय खाली पेट कीजिए। एक कप करेले का जूस रोज़ सुबह खाली पेट पीने से हमारी बॉडी का शुगर लेवल नियंत्रित रहता है। चार पांच आम के पत्तों को चबाकर खाने या फिर आम की पत्तियों के पाउडर को दिन में दो बार खाली पेट लेने से भी शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। तो ये थे Diabetes के लिए कुछ घरेलू उपाय और नुस्खे। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अधिक हेल्थ वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay happy, stay blessed and stay healthy. Thank you.